IREL India limited में वेरियस पोस्ट पर वेरियस वैकेंसीज आई हैं और ये मुंबई में है, इसका एड्रेस आप देख सकते हैं। और ये किसके अंडर आता है? डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग। आगे चलते हैं, कौन सी पोस्ट है तो उससे पहले जान लेते हैं। 14 जुलाई 2022 के रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के लिए और अप्लाई करने के लिए। आगे चलते हैं तो देख लेते हैं अब हमारे काम की कौन सी पोस्ट है। तो यहाँ पे है Junior Supervisor RajBhasha। Total vacancy यहाँ पे तीन है, वो तीनों यूआर कैटेगरी के लिए हैं और मैक्सिमम जो एज लिमिट है वो तीस साल है। जो बंदे कैटेगरी से हैं उनको यहाँ पे रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा क्योंकि उनकी कैटेगरी में कोई पोस्ट नहीं है। आगे चलते हैं और देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट है। अगर कुछ छूट जाता है तो वो आप इसको एक बार अच्छी तरह से पढ़ लें। हमने कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक्स ही कवर किए हैं। आगे बताते हैं आपकी क्वालिफ़िकेशन क्या होनी चाहिए। तो क्वालिफ़िकेशन इन्होंने कहा है कि एमए हिंदी में होनी चाहिए और अगर आपके पास एमए हिंदी से है तो ग्रेजुएशन में आपका इंग्लिश सब्जेक्ट या तो इलेक्टिव हो या कंपलसरी हो। अगर ये इलेक्टिव और कंपलसरी नहीं है तो आपका जो मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन था वो डिग्री लेवल पे होना चाहिए। आगे फिर कहता है अगर एमए इंग्लिश से है तो सेम केस हिंदी का ग्रेजुएशन में होना चाहिए। इसके अलावा एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए जो एक साल का है। पोस्ट क्वालिफिकेशन होना चाहिए, यानी कि जो आपकी क्वालिफिकेशन है, मास्टर डिग्री है, वो कंप्लीट होने के बाद ही आपको एक्सपीरियंस हुआ हो। और ये translation में आपका एक्सपीरियंस मांगा हुआ है English to Hindi and Hindi to English under central state governments, autonomous bodies, statutory organisations और पीएसयू। तो इनमें अगर आपको एक साल का एक्सपीरियंस है, I hope बहुत सारे कैंडिडेट्स का एक्सपीरियंस होगा एक साल का, तो यहाँ पे आप एलिजिबल हो जाएंगे। आगे फिर एज रिलैक्सेशन की तो बात ही नहीं होती है क्योंकि यूआर कैटेगरी में ये वैकेंसीज हैं तीनों। और Junior Supervisor RajBhasha की मैक्सिमम एज लिमिट जो रिलैक्सेशन एज रिलैक्सेशन के बाद होगी थर्टी फाइव होगी, लेकिन यहाँ पे जब वैकेंसी नहीं है तो क्या फ़ायदा है। आगे मोड ऑफ सिलेक्शन है तो कैसे आपका सिलेक्शन होगा, तो दो टेस्ट होंगे, रिटन टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा और रिटन टेस्ट आपका कंप्यूटर बेस्ड होगा। इसके बाद क्या कहते हैं आगे क्या इम्पोर्टेंट है, तो सबसे अच्छी बात यह है इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और आपका सिलेबस इन्होंने दिया हुआ है पाठ्यक्रम, तो इन्होंने कहा है कि पेपर वन और पेपर टू होंगे, ये दोनों एक ही बार में होंगे, रिटन टेस्ट में होंगे, दो पार्ट हैं उसके। तो पहले पार्ट में सब्जेक्ट नॉलेज यानी कि RajBhasha आएगी, translation से जुड़े भी कुछ आ सकता है, अनुवाद से जुड़ा हुआ। और पेपर टू भी है वो पचास अंक का है, वो भी दोनों मिला के सौ अंक के होंगे। तो उसमें आएगी GK, numerical ability, reasoning ability and general English. तो ये आपका पाठ्यक्रम है पेपर वन का।
इसके अलावा आगे कहते हैं कि जो पेपर वन क्वालिफाई करते हैं तो एक वैकेंसी पे तीन कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा। तो तीन वैकेंसीज हैं, लगभग नौ या दस कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा और उनका होगा फिर स्किल टेस्ट। और स्किल टेस्ट में क्या होगा ये इन्होंने अभी नहीं बताया यहाँ पे। और पचास परसेंट कम से कम आपको मार्क्स लेके आने होंगे पेपर वन में। और इसके अलावा इन्होंने कहा है कि पेपर टू का जो नेचर है वो केवल क्वालिफाई आपको करना है और जो उसमें क्वालिफाई करने में फ़ेल होते हैं उनको बाहर कर दिया जाएगा। तो पेपर टू यानी कि जो आपका स्किल टेस्ट होगा वो केवल क्वालिफाइंग होगा, लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि उसमें कितने अंक का क्वालि क्वालिफाई माना जाएगा। तो इन्होंने कहा है कि जब पेपर होगा तभी हम बताएंगे। आगे कहते हैं जो क्वालिफाई नहीं होता है तो उसको बाहर कर दिया जाएगा और जो क्वालिफाई हो जाता है तो दोबारा से फिर जो आपकी फाइनल सिलेक्शन की मेरिट लिस्ट बनेगी तो वो किसके बेसिस पे बनेगी, पेपर वन के, यानी कि पेपर वन नहीं रिटन टेस्ट के बेसिस पे। तो जो रिटन टेस्ट है वही मेन है, बाकी इतना मैटर नहीं करता। अब बात आती है टेस्ट सेंटर कहाँ कहाँ पे है, तो टेस्ट सेंटर उन्होंने बताया मुंबई में, पुणे में, त्रिवेंद्रम, कोची, भुवनेश्वर और कटक। तो यहाँ पे जो आपके नज़दीक पड़ता है आप प्रेफरेंस दे सकते हैं, उसी हिसाब से आपका एडमिट कार्ड आएगा। और आगे कहते हैं कि फिर आपका आ, क्या होगा, मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, कैरेक्टर सर्टिफिकेट की वेरिफिकेशन की जाएगी और वेट लिस्ट भी यहाँ पे लगाई जाएगी एक साल के लिए जो मान्य होगी। और पोस्टिंग आपकी कहाँ होगी, तो इन्होंने कहा है कि selected candidates will be posted in any of the units, offices, establishments और project sites of the company. तो कंपनी की जहाँ जहाँ भी साइट है, ऑफिस है, कहीं पे भी आपका सिलेक्शन हो सकता है। आगे फिर फ़ीस के बारे में बात करें तो आपको पे करने होंगे चार सौ बहत्तर रुपये। और किसको पे नहीं करने हैं, ये मोड ऑफ पेमेंट है ऑनलाइन। तो पे यहाँ पे किसको नहीं करने, S C, S T, P W B D, ex service man या फिर कोई महिला कैंडिडेट है तो उनको यहाँ पे पे नहीं करना। और जो ऑलरेडी इस कंपनी में काम कर रहा है, कोई कर्मचारी है, तो उसके लिए भी फीस माफ़ी की गई है। अप्लाई कैसे करना इन्होंने स्टेप बाय स्टेप बताया है, ये आप देख सकते हैं। और जनरल कंडीशंस इन्होंने बताई है कि ये जो बहुत सारे कैंडिडेट्स का सवाल होता है कि क्वालिफिकेशन कब तक मानी जाएगी, तो चौदह सात दो हज़ार बाईस तक आपका रिज़ल्ट आ जाना चाहिए, जो एमए का है या फिर आपका कोई और रिज़ल्ट अटका हुआ है जिससे आप एलिजिबल हैं, और आपका एक्सपीरियंस भी इसी तक कंप्लीट हो जाना चाहिए, और आपकी जो एज है वो भी यही, यानी कि इससे इस तारीख तक चौदह जुलाई 2022 तक तीस से अधिक नहीं होनी चाहिए। और कुछ इम्पोर्टेंट कुछ छूट गया हो तो आप देख लेना। तो जो हमें इम्पोर्टेंट लगा वो हमने आपको बता दिया है। और आगे क्या कहते हैं, टी ए डी ए भी किसी को नहीं दिया जाएगा रिटन टेस्ट के लिए या फिर स्किल टेस्ट के लिए। तो बस इतना ही है। तो जो एलिजिबल हैं वो अपना देख लेना, अप्लाई कर लेना।